आई फ्रेंड्स मैं हूँ प्रमा वेलकम तु माई चैनल और आज इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ होम रेमिटी शेयर करने वाली हूँ जो बहुत है सिंपल है बनाना भी और अप्लाइ करना भी और इससे आपको इंस्टैंटली ग्लोइंग और ब्राइट स्कीन मिलत है तो इस वीडियो को जरूर देखियो और जान लिजिए यह सिंपल सा होम रेमिटी से आप इंस्टैंटली ब्राइट स्कीन पास सकते हो तो चलिए देर कि यह बेना शुरू कते हैं इस वीडियो को लेकिन मेरे चैनल को प्लीज सुबस्क्राइब कर लेना और इस वीडियो करता है milk एक excellent exfoliator भी है जो dead skin cells को remove करते हैं और skin को bright smooth and fair बनाते हैं बेसन एक natural cleansing agent है बेसन tan को remove करने में बहुत beneficial है और यह acne और pimples को भी reduce करता है rose water use करने से बहुत ही refreshed feel होता है और यह एक toner की तरह भी काम करता है तो यह ice cube आपको bright और fair skin तो देगा ही उसके साथ rose water इसमें मिलाने के कारण यह आपको एक refreshing filling भी देगा इस ice tray को बहुत अच्छे से clean कर लेना है क्योंकि आपको यह ice cube face पे करना है यह बनाया हुआ जो mixture है इसको डाल दूंगी मैं इस आइस ट्रे में इस क्यूब को अपने पूरे face और neck area पर apply कर लीजिए इसको apply करने के समय थोड़ा careful रही है क्योंकि इसका liquid गिर सकता है इसलिए हमेशा एक towel या फिर कोई भी कपड़ा हमेशा अपने साथ रखिए इस ice cube को circular motion पर apply कर लीजिए और फिर थोड़ा सा massage कर लीजिए rose face pack को बनाना बहुत मुश्किल होता है तो इसलिए आप एक बार इस ice cube को बनाके refrigerator में store कर लेंगे तो यह बहुत दिनों तक अप use कर सकेंगे और आपको रोज रोज face pack बनाने का जहमिला भी नहीं होगा ice cube के और भी बहुत सारे benefits है जैसे कि यह pore को minimize करने में बहुत beneficial है wrinkles and fine lines का appearance भी कम करता है puffy eyes और dark circles को भी यह reduce करता है तो यही था वह home remedy जो आपने अभी देखा तो अभी तो आपको मालूम हो गया कि यह कितना simple है बनाना और इसको apply करना भी कितना आसान है तो जरूर इसको apply कीजिए trust me यह बहुत ही ज़्यादा effective सबसे अच्छी बाद तो यह है कि यह कोई भी skin types के people apply कर सकते है इसको तो आपका skin चाहे normal, oily, dry या कुछ भी हो आप इसको apply कर सकते हो hope कि यह video helpful रहा होगा तो इस video को like करना और मेरे channel को subscribe कर लेना so that's it for today thanks for watching bye bye